Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे हम इस वीडियो में यूपी पुलिस भर्ती को लेकर ऑफिशियल जानकारी। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि सबसे पहले आपके सामने एक Notice जारी की जाती है जिसमें जो आपकी संशोधन डेट है वो इंक्रीज की जाती है, यानी कि 17 से लेकर 20 तारीख तक आप सिंपली अपना जो भी गलती वगैरह है आप उसे सुधार सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ ये हो गई कि भैया इन लोगों ने क्या कह दिया कि ये डिजी लॉकर के माध्यम से जो भी कैंडिडेट अपलोड नहीं कर पाए हैं वो कर सकते हैं। अब आप सभी के सवाल होने स्टार्ट हो गए, अरे रुकिए, भर्ती बोर्ड ने इसका भी जो है सोल्यूशन दे दिया है, क्योंकि लगभग 90% कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने सिंपली यानी कि मैनुअल अपलोड किया है स्कैन करके, है ना, क्योंकि पहले डिजी लॉकर काम नहीं कर रहा था, लेकिन अब जो है वो सही हो गया है। तो यहाँ मेंशन ये की गई है कि अभिलेख जो है डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड नहीं कर पाए हैं वह डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड कर सकते हैं। यहाँ ये नहीं बोला गया है कि करना ही पड़ेगा, मैंडेटरी है। अब बहुत सारे सवाल इतने स्टार्ट हो गए कि भैया क्या होगा, अगर ऐसा होगा तो दो दिन जो इनकी वेबसाइट खुली है वो ऑटोमेटिक हैंग हो जाएगा। और इसको लेकर क्योंकि भर्ती बोर्ड, क्योंकि वो भी सोशल मीडिया पे ही रहते हैं, टैग कर से करके उनसे पूछा जाने लगा, तो उनकी तरफ से मतलब जस्ट ट्वीट आ गया, चार मिनट पहले की ट्वीट है, आप देख सकते हैं। DigiLocker window is for those who uploaded scan documents before, देख सकते हैं इंटीग्रेशन ऑफ डिजिलॉकर, है ना। It is preferred but not mandatory to upload through DigiLocker for certificate that are available on DigiLocker. Otherwise देख सकते हैं, otherwise normal scan upload is accepted and will not be rejected. कहा जा रहा है अगर आपने अदरवाइज नॉर्मल भी स्कैन करके अपलोड किया है तो वो एक्सेप्ट हम करेंगे, रिजेक्ट नहीं करेंगे। अच्छा, आपको इंग्लिश नहीं समझ में आए, हिंदी देख लीजिए, सिंपल आपको यहाँ ये सारी बातें मेंशन की गई हैं, है ना। तो ये आपको देख सकते हैं, क्योंकि अब भर्ती बोर्ड को भी पता है कि आपकी अब मानसिकता क्या बनेगी, है ना। और कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट यानी कि सभी कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, क्योंकि बहुत मेहनत कर रहे हैं और आप सभी बिल्कुल सफल होंगे। तो बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, बस अब आप अपनी तैयारी पर फोकस करिए, बाकी कुछ नहीं करना है, है ना। तो अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही। यूपी पुलिस से रिलेटेड आपको सारी जानकारी इस चैनल पर ऑफिशियल दी जाती है, तो चैनल के साथ बने रहें। धन्यवाद। और मेडिकल कैसे होता है खासकर लड़कियों का, ठीक है, सब कुछ चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।